नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जीके जीएस के इम्पोर्टेंट और एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला हमारा क्वेश्चन है, कैन बेतवा लिंक नहर परियोजना किस राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है? दोस्तों यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि आपने कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया। तो दोस्तों कैन बेतवा लिंक नहर परियोजना जो है ये पन्ना राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। एडिशनल इन्फॉर्मेशन को हम कवर कर लेते हैं। तो दोस्तों मार्च 2021 में नदी जोड़ो परियोजना के तहत में मध्य प्रदेश की केन नदी के अधिशेष जल को बेतवा नदी में हस्तांतरित करके केन बेतवा लिंक परियोजना शुरू की गई। और दोस्तों इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? तो उत्तर प्रदेश के सूखाग्रस्त बुंदेलखंड क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराना इसका प्रमुख उद्देश्य है। और दोस्तों ये जो परियोजना है ये मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में स्थित पन्ना नेशनल पार्क से होके गुजरती है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, डेयरी आर्थिक गतिविधि के किस क्षेत्र में आती है? तो दोस्तों जो दूध डेयरी है आप लोग बताएं ये किस क्षेत्र में आती है? तो दोस्तों ये प्राथमिक क्षेत्र में आती है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो Economy के क्षेत्र होते हैं, जो अर्थशास्त्र के क्षेत्र होते हैं, इनको तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है, कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है। एक प्राथमिक क्षेत्र, इसमें प्राकृतिक संसाधन आते हैं जैसे कि कृषि हो गया, पशुपालन हो गया, मत्स्य पालन हो गया, वानिकी हो गया, खनन हो गया। ठीक है, और जो द्वितीय क्षेत्र है इसमें निर्माण और विनिर्माण, यानी कि इसमें क्या आता है, कंस्ट्रक्शन आता है। ठीक है, और विनिर्माण यानी कि मैन्युफैक्चरिंग आता है। ठीक है, निर्माण जैसे भवन का निर्माण हो गया, और विनिर्माण में क्या हो जाएगा, तो विनिर्माण का मतलब हो जाएगा कि जैसे जूते बनाने का कारखाना। ठीक है, और दोस्तों इसी द्वितीय क्षेत्र में विद्युत और गैस आपूर्ति भी आता है। ठीक है, और दोस्तों तृतीय क्षेत्र में क्या क्या आता है, तो सेवा, परिवहन और संचार, बैंकिंग और बीमा। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किस खेल के लिए प्रसिद्ध गोल्डन बॉल अवार्ड दिया जाता है? दोस्तों जो गोल्डन बॉल अवार्ड है ये किस खेल में दिया जाता है? ये फुटबॉल में दिया जाता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। गोल्डन बॉल अवार्ड जो है उस खिलाड़ी को दिया जाता है जिसने पूरे टूर्नामेंट में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया हो। ठीक है, ये जो अवार्ड है इसकी शुरुआत कब से हुई थी? तो उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, तेलंगाना को एक नए राज्य के रूप में बनाने के लिए किस समिति को नियुक्त किया गया? दोस्तों तेलंगाना को एक नया राज्य बनाने के लिए किस समिति को नियुक्त किया गया था? श्री कृष्ण समिति को नियुक्त किया गया था। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों जो तेलंगाना राज्य है इसको नया राज्य बनाने के लिए ए, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे, उनका नाम था बी एन श्रीकृष्ण। क्या नाम था? तो वी एन श्रीकृष्ण उनका नाम था और इन्हीं की अध्यक्षता में श्रीकृष्ण समिति का गठन किया गया था, ठीक है। और दोस्तों तेलंगाना राज्य का गठन कब हुआ? तो तेलंगाना राज्य का गठन हुआ था 2 जून 2014 को, ठीक है। और तेलंगाना भारत का कौन से नंबर का राज्य बना था? तो उनतीसवां राज्य बना था, ठीक है। यदि हम बात करें कि अभी अपने देश भारत में कितने राज्य हैं, तो दोस्तों अभी 28 राज्य हैं, ठीक है, क्योंकि जो जम्मू कश्मीर राज्य था उसको यूटी का दर्जा मिल गया है, ठीक है। यूटी यानी कि यूनियन टेरिटरी, यानी कि जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय इसकी स्थापना की थी सर सैयद अहमद खान ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों सर सैयद अहमद खान एक समाज सुधारक थे और इन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना 1875 में की थी, ठीक है। और किस नाम से की थी? तो Mohammed Anglo Orient Oriental College के नाम से इन्होंने स्थापना की थी। और दोस्तों 1920 में इसका नाम बदला गया और इसका नाम किया गया अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, ठीक है। और दोस्तों जो अलीगढ़ शहर है इसकी एक विशेषता है कि इसको ताल, ये तालों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा शहर तालों के लिए प्रसिद्ध है, तो आप लोगों ने गाना भी सुना होगा, इनके हाथों में लग जाए ताला अलीगढ़ वाला, ठीक है। तो अलीगढ़ जो है ये तालों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, प्रत्येक वर्ष कितनी श्रेणियों में नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं? दोस्तों नोबेल पुरस्कार ये कितनी श्रेणियों में दिए जाते हैं? तो ये छह श्रेणियों में दिए जाते हैं, ठीक है। नोबेल पुरस्कार से स्टैटिक जीके में भी कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हम सभी क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों जो नोबेल पुरस्कार है ये स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में हर साल दिया जाता है। स्थापना 1901 में की गई थी। ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, शांति और अर्थशास्त्र, ठीक है। पहले ये पांच क्षेत्रों में दिया जाता था, फिर अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाने लगा ये 1968 से। तो यहाँ भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो नोबेल प्राइज है ये अर्थशास्त्र के क्षेत्र में कब से दिया जाने लगा, तो आप कहेंगे 1968 से, ठीक है। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय व्यक्ति कौन थे? तो आप कहेंगे रविन्द्रनाथ टैगोर थे। इनको 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था और साहित्य के क्षेत्र में दिया गया था और इनकी रचना गीतांजलि के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया था। नोबेल पुरस्कार पाने वाली यदि हम प्रथम भारतीय महिला की बात करें तो उनका नाम है मदर टेरेसा, ठीक है। इनको उन्नीस सौ उन्यासी में ये अवार्ड दिया गया था और शांति के क्षेत्र में दिया गया था, ठीक है। और दोस्तों जो मैडम क्यूरी हैं ये पहली ऐसी महिला हैं जिन्हें दो बार नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एक तो इनको उन्नीस सौ तीन में, तीन में नोबेल पुरस्कार दिया गया था और दूसरा 1911 में दिया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, हम्पी में स्थित विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण विजयनगर साम्राज्य के किस शासक के शासनकाल में हुआ था? दोस्तों जो विरूपाक्ष मंदिर है सबसे पहले आपको याद रखना है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये कर्नाटक के हम्पी में स्थित है, ठीक है। और इसका निर्माण किसने करवाया था? तो विजयनगर साम्राज्य के जो राजा थे, ठीक है, उनका नाम था देवराव सेकंड, ठीक है। तो देवराव सेकंड ने इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों नंबर आठ क्वेश्चन, चालुक्य वंश, ठीक है। तो जो कल्याणी के चालुक्य हैं इनकी स्थापना किसने की थी? दोस्तों कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना की थी तेलप सेकंड ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों एक होता है वातापी के चालुक्य, ठीक है। तो वातापी के चालुक्य की स्थापना किसने की थी? जय शाह ने, ठीक है। एक होता है वेंगी के चालुक्य, ठीक है, इसकी स्थापना की थी विष्णु वर्मन ने। और एक है कल्याणी के चालुक्य, इसकी स्थापना की थी तेलप सेकंड ने। ये तीनों क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इनको आप नोट डाउन कर सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं, उनको आप नोट डाउन जरूर कर लें, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, यादव वंश के संस्थापक कौन था? दोस्तों यादव जो वंश है इसका संस्थापक था भिल्लप पंचम। कौन था? भिल्लप पंचम था। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नार्कोलेप्सी किससे संबंधित है? दोस्तों जो नार्कोलेप्सी है यह एक बीमारी है, ठीक है, और ये अत्यधिक नींद का विकार होता है, ठीक है। अत्यधिक नींद के विकार को क्या कहा जाता है? तो नार्कोलेप्सी कहा जाता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एंटी डिफेक्शन लॉ भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में दिया गया है? दोस्तों सबसे पहले वीडियो को पॉज करके इसका आंसर लगाएं, तब मैं आंसर बताऊंगा। जल्दी जल्दी से लगाइए आंसर। तो देखिए दोस्तों, जो एंटी डिफेक्शन लॉ है ये भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची में दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कभी कभी जो टर्म होते हैं वो इंग्लिश में ही लिख दिए जाते हैं। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दल बदल विरोधी कानून। अब आप बता पाएंगे दल बदल विरोधी कानून जो है इसका उल्लेख दसवीं अनुसूची में किया गया है, ठीक है। और इसको क्या कहते हैं? तो इसको एंटी डिफेक्शन लॉ हम कहते हैं, ठीक है। हुआ क्या था? तो संविधान में बावनवां संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है। ये बावनवां संविधान संशोधन जो है ये उन्नीस सौ पचासी में हुआ था और इसके द्वारा संविधान में दसवीं सूची जोड़ी गई थी, ठीक है। दल बदल को रोकने के लिए दसवीं सूची जोड़ी गई थी और इसमें दल बदल विरोधी कानून यानी कि एंटी डिफेक्शन लॉ दिया गया है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों, चंदेल राजा किस मंदिर से संबंधित हैं? दोस्तों जो चंदेल राजा हैं ये खजुराहो के मंदिर से संबंधित हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और खजुराहो के मंदिर कहाँ पर हैं? तो ये मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो खजुराहो है, ठीक है, ये चंदेल साम्राज्य की प्रथम राजधानी थी, ठीक है। और इन मंदिरों का निर्माण किन, किसने करवाया था? तो खजुराहो के मंदिरों का निर्माण जो है ये चंदेल के राजाओं ने करवाया था। और दोस्तों जो खजुराहो के मंदिर हैं ये हिंदू व जैन मंदिरों का एक समूह है। याद रखना, ये पूछा जाता है कि हिंदू का समूह है, हिंदू मुस्लिम का समूह है, हिंदू मुस्लिम जैन तीनों का समूह है। तो जो खजुराहो के मंदिर हैं ये हिंदू व जैन मंदिरों का एक समूह है। और दोस्तों इन मंदिरों को 1986 में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया। और दोस्तों जो खजुराहो के मंदिर हैं ये नागर शैली और कामुक मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध हैं, ठीक है। ये नागर शैली में बनाए गए हैं और कामुक मूर्तियों के लिए ये पूरे वर्ल्ड में फेमस हैं, आप लोगों ने भी देखे होंगे। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क किस झील पर स्थित है? दोस्तों केबुल लामजाओ जो नेशनल पार्क है ये स्थित है लोकटक झील पर। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है ये दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क, आप कहेंगे केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, ठीक है। और दोस्तों ये जो नेशनल पार्क है, ठीक है, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये मणिपुर मणिपुर के विष्णुपुर जिले के लोकटक झील पर स्थित है, ठीक है। और यही पूछा गया था कि किस झील पर स्थित है, तो ये लोकटक झील पर स्थित है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शैवाल और कवक के संयोजन से क्या बनता है? दोस्तों जो शैवाल और कवक होते हैं इनके संयोजन से लाइकेन बनता है, ठीक है। शैवाल और कवक का मीठा मीठा प्यार लाइकेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक का वास्तविक नाम कौन सा था? दोस्तों जो मोहम्मद बिन तुगलक है इसका वास्तविक नाम था उलुग खान। क्या नाम था? उलुग खान इसका नाम था। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और एडिशनल इंफॉर्मेशन को हम देख लेते हैं दोस्तों। 1322 ईस्वी को गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना की थी, क्लियर। और फिर क्या हुआ तो 1125 में गयासुद्दीन तुगली के तुगलक के निधन के बाद उसका जो बड़ा पुत्र था उलूग खां, या फिर उसको जोना खां भी कहा जाता था, ये सिंहासन पर बैठ गया और उसने मोहम्मद बिन तुगलक की उपाधि धारण की, ठीक है। और दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक जो हुआ इसका शासनकाल 1325 से 1351 तक चला। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर किस शैली में बनाया गया है? दोस्तों जो भुवनेश्वर का लिंगराज मंदिर है ये कलिंग शैली में बना है। किस शैली में बना है? तो ये कलिंग शैली में बना है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
लिंगराज मंदिर उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है और इसका निर्माण किस राजा ने करवाया था, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। दोस्तों इसका निर्माण करवाया था एक सोमवंशी राजा थे, उनका नाम था जजती केसरी, ठीक है। तो जजती केसरी ने जो लिंगराज मंदिर है इसका निर्माण करवाया था और ये कलिंग श्रेणी शैली में बना हुआ है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस राष्ट्रकूट राजा ने कविराज मार्ग, रत्न मलिका और प्रश्नोत्तर मलिका जैसी रचनाएं लिखी हैं? तो देखिए दोस्तों, एक राष्ट्रकूट वंश के महान राजा थे, ठीक है, और वो साथ में विद्वान भी थे, उनका नाम था अमोघ वर्षा प्रथम। और दोस्तों इन्होंने ही कविराज मार्ग, रत्न मलिका और प्रश्नोत्तर मलिका जैसी तीन रचनाएं लिखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? दोस्तों फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में सीधा छप जाता है। दोस्तों जो खान अब्दुल गफ्फार खान है, इनको फ्रंटियर गांधी या फिर सीमांत गांधी, ठीक है, और बादशाह खान और फ़क्र ए अफगान के नाम से जाना जाता है, ठीक है। दोस्तों इनके कितने निकनेम हो गए? एक तो होगा फ्रंटियर गांधी, ठीक है, और इसी को सीमांत गांधी कहा जाता है। दूसरा हो गया बादशाह खां और तीसरा हो गया फ़ख्त ए अफगान, ठीक है। तो इनके ये तीन निकनेम हैं। और देखिए दोस्तों अब तक दो ही विदेशियों को भारत रत्न दिया गया है, ठीक है। एक तो है खान अब्दुल गफ्फार खान और ये पाकिस्तान के हैं, इनको उन्नीस सौ सतासी में भारत रत्न दिया गया था। और दूसरे हैं नेल्सन मंडेला, इनको उन्नीस सौ नब्बे में भारत रत्न दिया गया था। तो दोस्तों क्वेश्चन एक पूछा जाता है कि वह प्रथम विदेशी कौन है जिनको भारत रत्न दिया गया था, तो आप कहेंगे वो है खान अब्दुल गफ्फार खान। अब तक कितने विदेशियों को भारत रत्न मिल चुका है? दो विदेशियों को, ठीक है, एक खान अब्दुल गफ्फार खान और दूसरे नेल्सन मंडेला। और दोस्तों जो नेल्सन मंडेला हैं ये दक्षिण अफ्रीका के प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति थे और दोस्तों इनको अफ्रीका का गांधी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि अफ्रीका का गांधी किसे कहा जाता है, आप कहेंगे नेल्सन मंडेला को कहा जाता है। और दोस्तों जो भी मैं आपको फैक्ट बताता हूं ना, वो फैक्ट आपके एग्जाम में छपता ही है। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपके पॉजिटिव कमेंट से ही हमें एनर्जी मिलती है और हम अच्छा अच्छा कंटेंट लाने की कोशिश करते हैं और कंटिन्यू आपके लिए मेहनत करते रहते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की लवण नदी के नाम से कौन सी नदी को जाना जाता है? दोस्तों जो लूनी नदी है, ठीक है, जो लूनी नदी है इसको भारत की लवण नदी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों लूनी, जो लूनी नदी है इसका उद्गम होता है राजस्थान के अजमेर में स्थित नाग की पहाड़ियों से, ठीक है।
और दोस्तों ये कहाँ पर जाके गिर जाती है? तो ये कच्छ के रण में जाके गिर जाती है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आज़ादी के बाद पैदा होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आज़ादी के बाद पैदा होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आज़ाद हुए, उसके बाद में कौन से प्रधानमंत्री का जन्म हुआ? तो श्री नरेंद्र दास दामोदर मोदी का जन्म हुआ था 1950 के बाद में। कब हुआ था मोदी जी का जन्म? तो इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ पचास, ठीक है। और कब हुआ था? तो 17 सितंबर, डेट भी आपको याद रखना है, इनका जन्म हुआ था 17 सितंबर 1950 को और गुजरात के वडनगर में इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरपन में पहला पिछड़ा वर्ग आयोग किसकी अध्यक्षता में गठित हुआ था? तो दोस्तों जो पहला पिछड़ा वर्ग आयोग है ये उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ था और किसकी अध्यक्षता में? तो काका कालेकर की अध्यक्षता में ये गठित हुआ था। वी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों ये उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ और इसने अपनी रिपोर्ट कब सौंपी थी? तो इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी उन्नीस सौ पचपन में। और यदि आपसे पूछा जाए कि पिछड़ा वर्ग आयोग के प्रथम अध्यक्ष, तो आपको क्या लगाना है? तो पिछड़ा वर्ग आयोग के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो भी काका कालेकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गाय एवं भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए किस हार्मोन्स का इंजेक्शन दिया जाता है? तो दोस्तों गाय और भैंसें जो होती हैं उनका दूध कई बार उतरता नहीं है, तो उनका दूध उतारने के लिए एक हार्मोन्स का इंजेक्शन दिया जाता है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा। हालांकि दोस्तों ये जो इंजेक्शन है ये सरकार ने बैन कर रखा है, ठीक है, लेकिन ये इंजेक्शन अभी भी अवैध रूप से देते हैं, लेकिन पहले ये लीगल था। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि गाय भैंसों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन का इंजेक्शन दिया जाता है, तो आप कहेंगे ऑक्सीटोसिन हार्मोन का इंजेक्शन दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा यंत्र है जिस पर सभी रागों को बजाया जा सकता है? तो देखो दोस्तों जो सितार है इस पर सभी रागों को बजाया जा सकता है। दोस्तों जो सितार है इसका आविष्कार किसने किया था? तो अमीर खुसरो ने सितार का आविष्कार किया था, ठीक है। और दोस्तों अमीर खुसरो ने क्या किया? तो इन्होंने वीणा और तंबूरा को मिलाकर एक नया यंत्र बनाया जिस पर सभी राग बजाए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के प्रोसेसर की गति को निम्नलिखित में से किसमें मापा जाता है? तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो कंप्यूटर प्रोसेसर है ये एक सेकंड में लाखों इंस्ट्रक्शन को संपादित करता है। और दोस्तों जो प्रोसेसर की स्पीड होती है इसको एम आई पी एस में हम मापते हैं। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। एम आई पी एस का फुल फॉर्म होता है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड, ठीक है, क्योंकि ये एक सेकंड में कई मिलियन इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर देता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, स्वतंत्रता से पूर्व कौन सी रियासत सबसे बड़ी रियासत थी? दोस्तों स्वतंत्रता से पहले जो हैदराबाद रियासत है ये सबसे बड़ी थी, ठीक है। सारे पॉइंटों को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो दोस्तों, स्वतंत्रता से पहले भारत में लगभग कितनी रियासतें थीं? तो पाँच सौ पैंसठ रियासतें या रजवाड़ा थे, ठीक है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ी रियासत थी हैदराबाद, ठीक है। और सबसे छोटी रियासत कौन सी थी क्षेत्रफल में? तो एक रियासत थी, उस रियासत का नाम था विलवारी। ये क्षेत्रफल में सबसे छोटी रियासत थी और ये एमपी में स्थित थी, ठीक है। और देखिए दोस्तों, फिर क्या हुआ, इन पाँच सौ पैंसठ रियासतों और रजवाड़ों का एकीकरण हुआ। एकीकरण किसने किया? तो हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब ने किया, ठीक है। और दोस्तों इसलिए इनके जन्म दिवस पर, इनका जन्म दिवस कब होता है? तो इकतीस अक्टूबर को होता है, ठीक है। तो इनके जन्म दिवस पर एकता दिवस मनाते हैं इकतीस अक्टूबर को। जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं इनको लोहे पुरुष के नाम से जाना जाता है, ठीक है, याद रखना। यहाँ पर हमारे 25 क्वेश्चन फिनिश होते हैं। आपने कितना स्कोर किया, ईमानदारी से अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताएं। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि पूछते हैं हम अपने प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन में पूछा गया है कि सर सैयद अली और अब्दुल समद किसके दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार थे? आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, यदि आप चाहें तो इन चित्रकारों के बारे में या फिर इन राजाओं में से जो भी इसका सही आंसर हो उसके बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। और जो न्यू स्टूडेंट हैं हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारे वीडियो सबसे पहले वॉच कर सकें। और दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन इंपॉर्टेंट वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। थैंक यू दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।